हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल प्रिपेयरिंग टुगेदर में स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे maxima and minima for functions of two variable, जो कि IIT JAM point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यदि आप अपने यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तब भी यह टॉपिक आपके लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है maxima and minima for functions of two variable. ठीक है, two variable function का हमें Maxima and Minima निकालना है और इस पे IIT JAM में मेनली पूछा जाता है the concept of saddle point. ठीक है, तो जो हमारा टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है फॉर IIT JAM और अदर यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है, और मेनली इस पे जो saddle point का concept है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में हम इसी maxima and minima for functions of two variable और saddle point पे डिस्कस करने वाले हैं। तो ठीक है, तो मेनली इस टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे कि how to solve question, कि क्या मेथड है किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के। तो इसके लिए पहले हम कुछ स्टेप्स देखने वाले हैं, तो चलिए स्टेप्स की ओर बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारा स्टेप नंबर वन है write down the given function. जो हमें फंक्शन दिया हुआ है कोई भी, ठीक है, जो कि एफ एक्स वाई फंक्शन होगा। ठीक है, कहने का मतलब एक फंक्शन एफ है जो कि एक्स और वाई के टर्म में हमको दिया हुआ है, उसको एक नया फंक्शन मान लेना है z, so z equal to f x y. ठीक है, स्टेप नंबर टू में जो हमने z माना हुआ है ये, इसको एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, एक बार इसको y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो। ठीक है, कहने का मतलब d z upon d x निकाल लो और d z upon d y निकाल लो। बट बहुत सारी बुक्स में, काफ़ी बुक्स में हमें ये z नहीं मानते हैं वो लोग, वो डायरेक्टली एफ एक्स वाई को ही सॉल्व करते हैं। So d z upon d x को, इसको वो शॉर्ट फॉर्म में लिख लेते हैं f x x comma y, और similarly d z upon d y को लिख लेते हैं f y x comma y. ठीक है, सो ये नोटेशंस हैं, अगर आप किसी स्टैंडर्ड बुक को फॉलो कर रहे हैं सो आपको वहाँ ये नोटेशंस मिल जाएंगे, तो कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, अब देखिए step number three. Step number three क्या बोलता है, put d z upon d x and d z upon d y equal to zero. जो आपने ऊपर d z upon d x निकाला और d z upon d y निकाला, इसको क्या कर देना है, इक्वल टू जीरो कर देना है। सो एक इक्वेशन आपकी यहाँ से बनेगी, एक इक्वेशन आपकी यहाँ से बनेगी। तो उसके बाद क्या करना है, find pair of all critical points. So जो ये दो इक्वेशन बनेंगी इन्हें सॉल्व करके जितने भी आपके क्रिटिकल पॉइंट के पेयर निकलते हैं, जितने भी क्रिटिकल पॉइंट निकलते हैं उन सबको निकाल लेना है। सो यहाँ मैंने मेथड आगे बढ़ाने के लिए सपोज किया है कि let P and Q, P comma Q is a critical point. But एक बात सुनिए, जब हम एक्चुअल क्वेश्चन करेंगे तो ज़रूरी नहीं कि वहाँ पर सिर्फ एक ही क्रिटिकल पॉइंट आए, वहाँ पर कितने भी क्रिटिकल पॉइंट आ सकते हैं। जब वीडियो के लास्ट में हम कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तो वहाँ मैं आपको ऐसे क्वेश्चंस कराऊँगा जहाँ पर दो, तीन, चार या उससे अधिक क्रिटिकल पॉइंट भी आए हुए हैं। ठीक है, तो स्टेप चार आप समझ गए होंगे। एक बार देखिए, हमें एक एफ एक्स वाई को इक्वेशन दी है, हमें उसे जेड मानना है, हमें D Z upon D x और D Z upon D Y निकालना है। उसके बाद हमें D Z upon D x और D Z upon D Y को इक्वल टू जीरो रख देना है और एट लास्ट हमें जो ये दो इक्वेशन मिलेंगी जीरो रख के, इनको सॉल्व करके pair of all critical point निकाल लेने हैं। ठीक है, आइए आपको बात समझ में। अब देखिए इसके बाद क्या है। नाउ हमें तीन चीज़ें सपोज करनी होती हैं, एक होता है हमारा आर, एक होता है हमारा एस, एक होता है हमारा टी। तो सबसे पहले आर और टी को डिस्कस करते हैं क्योंकि ये सबसे इजी है, और एट लास्ट हम एस को डिस्कस करेंगे। सो आर क्या होता है, जो आपने जेड माना हुआ था पीछे स्टेप में देखिए, जो आपने जेड माना हुआ था, इस जेड में आपने क्या किया था, सॉरी मैं उस पेज को ले आता हूं, ये रहा। सो, जो आपने जेड माना हुआ था, इस जेड को आपने d z upon d x माना था और d z upon d y माना था। कहने का मतलब, तो इस स्टेप में जो आपका आर है, जो आपने जेड माना हुआ था, उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डबल डिफ्रेंशिएट कर देंगे। आई बात समझ में? देखिए जेड को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे तो d z upon d x, और एक्स के रिस्पेक्ट में डबल डिफ्रेंशिएट करोगे तो d square z upon d x square आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ही सिमिलरली अगर मैं टी की बात करूँ तो जो आप, आपने जेड माना हुआ था, इसको वाई के रिस्पेक्ट में डबल डिफ्रेंशिएट कर लेना है। ठीक है, आर में जेड को एक्स के रिस्पेक्ट में डबल डिफ्रेंशिएट करना है और टी में जेड को वाई के रिस्पेक्ट में डबल डिफ्रेंशिएट करना है। अब बात आई कि एक्स की, एस की, सॉरी एस की, कि हम एस को कैसे निकालें। ठीक है, मेन है हमारा एस। सो एस निकालने के लिए देखिए यहाँ पर मैंने यूज किया है the concept of partial derivatives. ठीक है, the concept of partial derivatives. इसमें अगर आपको पूरा लेक्चर जानना है तो इसके बाद मैं कॉन्सेप्ट ऑफ पार्शियल डेरिवेटिव्स पे एक पूरा लेक्चर लाने वाला हूं। आप उसकी मदद से किसी भी पार्शियल डेरिवेटिव के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। बट अभी हम Maxima Minima का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, तो जितना आपके लिए इस टॉपिक को जानने के लिए जरूरी है उतना मैं यहाँ पर लिख दिया हूँ। ठीक है, तो देखिए एस बराबर होता है d square z upon d x d y. ठीक है, अब इसे आखिरकार आप सॉल्व कैसे करेंगे? So d square z upon d x d y कहने का मतलब है d by d x of d y by d z by d y. कहने का मतलब पीछे स्टेप में जो आपने d z upon d y निकाला हुआ है यहाँ पर, ठीक है, स्टेप नंबर टू पे जो आपने d z upon d y निकाला हुआ है उसका d by D x के रिस्पेक्ट में क्या करना है, डिफ्रेंशिएट कर देना है। देखिए d by d x of d y by d x. तो यही सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, I hope आप इसे समझ गए होंगे। आपको क्या करना है, d by D x, देखिए d by D x किसका करना है, d y by d x का। जो आपने d y by d x निकाला उसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देना है। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो आगे मैं एक क्वेश्चन करूंगा, वहां हम इस concept को इजीली समझ लेंगे। तो आपने r निकालना आ गया, s निकालना आ गया और t निकालना आ गया। अब क्या कॉन्सेप्ट है देखिए, find R S and T at all critical point. कहने का मतलब जितने भी हमारे क्रिटिकल पॉइंट पीछे निकले, जैसा कि इस क्वेश्चन में मेरा सिर्फ एक क्रिटिकल पॉइंट निकला, बट असल क्वेश्चन में हमारे जितने भी क्रिटिकल पॉइंट निकलेंगे उन सभी क्रिटिकल पॉइंट पे मुझे आर, एस और टी की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो हमारा आर निकल गया, एस निकल गया और टी निकल गया। इसके बाद देखिए अगर R T minus S square, देखिए आर को टी से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस एस स्क्वायर करेंगे, अगर वो ग्रेटर देन जीरो आया, ठीक है, then point P comma Q, कहने का मतलब जिस क्रिटिकल पॉइंट पे R T minus S square greater than zero आया, देखिए ध्यान से सुन लीजिए इस बात को, ठीक है, जिस क्रिटिकल पॉइंट पे R T minus S square greater than zero आया तो वो पॉइंट होगा पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा। एक्सट्रीमा कहने का मतलब आइदर Maxima और Minima, या तो वहां पर Maxima होगा या तो वहां पर Minima होगा। और जिस क्रिटिकल पॉइंट पे R T minus S square less than zero आएगा वो पॉइंट होगा आपका point of neither minima nor maxima, और इसी को बोलते हैं saddle point. ठीक है, मान लीजिए आपका एक पॉइंट था वन कॉमा टू, मान लीजिए ये आपका क्रिटिकल पॉइंट था, और इस क्रिटिकल पॉइंट पे आपका जो R T minus S square है वो ग्रेटर देन जीरो आ गया, तो इसका मतलब वन कॉमा टू आपका हो जाएगा पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा। कहने का मतलब वन कॉमा टू पे या तो Maxima होगा या तो Minima होगा। बट अगर वन कॉमा टू पॉइंट पे R T minus S square less than zero आ जाए तो इसका मतलब क्या है, जो वन कॉमा टू पॉइंट होगा वो होगा मेरा saddle point. आया, अब आपको saddle point निकल गया होगा कि R T minus S square जब लेस देन जीरो हो जाए जिस पॉइंट पे, उस पॉइंट को बोलते हैं saddle point. ठीक है, यहां पर मैंने सिर्फ एक ही क्रिटिकल पॉइंट सपोज किया हुआ था। सो अगर P comma Q point पे R T minus S square less than zero हो जाता है तो P comma Q क्या हो जाएगा, मेरा saddle point हो जाएगा। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट आपको आ गया होगा। अब हम समझेंगे कि हमने अभी तो बोला कि पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा जो कि क्या होगा, आइदर Maxima और Minima, बट अब हमें समझना है कि असल में Maxima कहां पर होगा और Minima कहां पर होगा। तो चलिए, अब ये रिजल्ट है, सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, अब देखिए If R T minus S square greater than zero, जैसा कि मैंने पीछे बताया था कि R T minus S square greater than zero होगा, अगर ऐसा हुआ और आर ग्रेटर देन जीरो हुआ किस पॉइंट पे, आपके उस critical point P comma Q पे। मान लीजिए कि P comma Q point पे R T minus S square greater than zero हुआ और आर ग्रेटर देन जीरो हुआ, तो पॉइंट पी कॉमा क्यू जो होगा वो आपका क्या होगा, पॉइंट ऑफ Minima. आई बात समझ में? और एफ एक्स वाई की मिनिमम वैल्यू उस पी कॉमा क्यू पे निकलेगी। कहने का मतलब जैसे ही आप एफ एक्स वाई पे पी कॉमा क्यू रखोगे तो आपकी मिनिमम वैल्यू निकल जाएगी। ये तो आप जानते ही हैं कि पॉइंट ऑफ Minima पे मिनिमम वैल्यू निकलती है, पॉइंट ऑफ Maxima पे मैक्सिमम वैल्यू निकलती है, तो कॉमन सी चीज़ है। और वहीं अगर R T minus S square greater than zero हो, देखिए पहले की तरह, बट अगर आर लेस देन जीरो आ जाए तो जो पी कॉमा क्यू होगा वो होगा आपका पॉइंट ऑफ Maxima, और पी कॉमा क्यू पॉइंट पे क्या निकलेगी आपकी, हमेशा मैक्सिमम वैल्यू निकलेगी। आई बात समझ में? और ये कॉन्सेप्ट तो सिंपल था कि R T minus S square less than zero हो तो वो हो जाएगा आपका saddle point, या कह सकते हो आप point of neither minima nor maxima. और एक लास्ट केस है जिसपे कि हम पीछे डिस्कस नहीं किए हुए थे कि अगर R T minus S square equal to zero आ जाए, एग्जैक्ट जीरो आ जाए, तो केस हमारा डाउटफुल है। इसका मतलब इस मेथड से मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकता, उसके लिए मुझे कुछ दूसरी मेथड लगानी होगी। तो I hope आपको ये सारे रिजल्ट समझ में आ गए होंगे। ये रिजल्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो पहले के दो पॉइंट है, देखिए ये दो पॉइंट सेम है दोनों में, ये दो पॉइंट दोनों में सेम है। देखिए बस डिफरेंस क्या है, अगर आर ग्रेटर देन जीरो हो जाए तो point of minima, R less than zero हो जाए तो पॉइंट ऑफ Maxima. और अगर पॉइंट ऑफ Maxima है तो उस पॉइंट पे मैक्सिमम वैल्यू निकलेगी, और पॉइंट ऑफ Minima है तो उस पॉइंट पे मिनिमम वैल्यू निकलेगी। और R T minus S square less than zero हुआ तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर आर आपका ग्रेटर देन जीरो हो या आर आपका लेस देन जीरो हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हमेशा ये क्या होगा हमारा saddle point, या कहने का मतलब नाइदर Minima नॉर Maxima. और अगर R T minus S square greater sorry equal to zero हो जाए तो केस मेरा हो गया डाउटफुल, ठीक है। तो अभी हमने सारे रिजल्ट भी देख लिए, ठीक है। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं कि अगर आपके दिमाग में अभी तक कोई डाउट है, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है क्योंकि लेक्चर 10 मिनट का हो गया है, 10 मिनट से मैं आपको समझा रहा हूँ, तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपके दिमाग से मिस हो गई हो, ठीक है। उसके लिए हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उस क्वेश्चन से आपके कॉन्सेप्ट को और क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं।
सो फ्रेंड्स, हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए मैं इसको अपनी कॉपी में सॉल्व कर लिया हूँ ताकि आपको समझने में थोड़ा ईजी हो मेरी हैंड राइटिंग में। देखिए, और यहाँ मैं कुछ क्वेश्चन कराऊंगा, इसके बाद मैं इसका एक पार्ट टू करके एक लेक्चर और बनाऊंगा जिसमें कि मैं IIT JAM में आए हुए क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूँ। उसमें मैं पाँच से छः क्वेश्चन IIT JAM में आए हुए या IIT JAM में मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को सॉल्व करूंगा। तो हमारी वीडियोस के साथ आप बने रहें और हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लेट जेड इक्वल टू क्या बोल रहा है, two x square plus two x y plus two y square minus six x. तो ये मेरा क्या है, जेड है। तो जरूरी नहीं कि आपको हमेशा जेड कहा हो, क्वेश्चन में लिखा होगा गिवन एफ एक्स स्क्वायर, ठीक है। मैं आपकी डिस्प्ले पे इसका एग्जैक्ट क्वेश्चन भी लिख दे रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन आप बोर्ड में देख लीजिए, वहां हमें क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, f x y equal to two x square plus two x y plus two y square minus six x. और हमें निकालना है कि उसका मैक्सिमम वैल्यू किधर पे आएगा, मिनिमम वैल्यू किधर पे आएगा या उसका saddle point किधर पे आएगा। इस चीज़ के बारे में हमें डिस्कस करना है। तो मैंने क्या किया कि जो एफ एक्स वाई मुझे क्वेश्चन में दिया हुआ था उसको मैंने एक नया फंक्शन मान लिया जो कि मैंने माना जेड। तो जेड बराबर मैंने ये एफ एक्स वाई जो कि दिया हुआ था वो लिख दिया। उसके बाद मैंने जेड को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया। और आप एक चीज़ जानते हैं, जब हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हम वाई को एज अ कांस्टेंट ट्रीट करते हैं, ठीक है। और सिमिलरली जब हम वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं तो एक्स को एज अ कांस्टेंट ट्रीट करते हैं, ठीक है। तो जब मैंने एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट किया तो मैंने वाई को क्या माना, कांस्टेंट माना। तो देखिए टू एक्स स्क्वायर का हो गया फोर एक्स, देखिए टू एक्स वाई, वाई तो कांस्टेंट है तो टू वाई लिख दिया, एक्स का हो गया वन एक्स के रिस्पेक्ट में, टू वाई स्क्वायर, देखिए वाई स्क्वायर, वाई कांस्टेंट है तो वाई स्क्वायर भी कांस्टेंट, टू तो कांस्टेंट है ही, मल्टीप्लाई हो गए तो ये पूरा टर्म कांस्टेंट आया। तो कांस्टेंट आया तो इसका क्या आ जाना है, जीरो आ जाना है। तो कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में जीरो होता है। और लास्ट में क्या बचा, सिक्स एक्स, तो सिक्स एक्स का क्या हो जाएगा, सिक्स। सिमिलरली मैंने d z upon d y निकाला। सो मैं समझता हूँ कि आप IIT JAM की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये तो सिंपल कॉन्सेप्ट है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद अगला स्टेप क्या था, d z upon d x और d z upon d y को इक्वल टू जीरो पुट कर लेना। सो मैंने इसको जीरो पुट कर दिया और दो इक्वेशन मेरी यहाँ पर बनी। और इन दो इक्वेशंस को मैंने एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व किया। अगर आपको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना नहीं आता तो मैं आपके डिस्प्ले में इसका जो मैंने रफ वर्क किया हुआ था उसका फोटो मैं आपके डिस्प्ले में ला दे रहा हूँ, आप वहाँ से रेफरेंस ले सकते हैं, ठीक है।
सो, मैंने इन दो क्वेश्चंस सॉरी दो इक्वेशंस को सॉल्व किया, solving equation one and equation two, find all critical points. ठीक है, जितने भी पॉसिबल क्रिटिकल पॉइंट्स हैं उन सबको मैंने निकालने की कोशिश की। तो मुझे क्या मिला इक्वेशन वन और टू को सॉल्व करके, x बराबर two and y equal to minus one, सिर्फ एक ही पॉइंट मिला मुझे, that is critical point is two comma minus one. ठीक है, मुझे सिर्फ एक ही क्रिटिकल पॉइंट मिला इस क्वेश्चन में, ये बात आप नोट कर लीजिए। बट जो हम अगला क्वेश्चन करेंगे तो हो सकता है हमें उसमें एक से ज़्यादा क्रिटिकल पॉइंट मिले। ठीक है, अब मैंने क्या निकालना है, आर। आर क्या होता है, देखिए d square z upon d x square, जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ था। तो वो क्या है कि जेड को आप दो बार डिफ्रेंशिएट कर लीजिए, जेड को आप दो बार डिफ्रेंशिएट कर लें। तो एक बार तो आप पहले ही डिफ्रेंशिएट कर चुके हैं, एक बार आप पहले ही डिफ्रेंशिएट कर चुके हैं, तो आपको दोबारा करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, थोड़ा स्मार्ट वर्क करेंगे तो d z upon d x हम निकाल चुके हैं, बस इसी को दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। देखिए तो d by d x of four x plus two y minus six, यहाँ मैं लिखा हुआ हूँ, बट जब आप एग्जाम में करेंगे तो आप इसको अपने माइंड में ही सॉल्व कीजिएगा। सो ये क्या हो जाएगा, फोर एक्स का हो गया फोर, देखिए टू वाई का एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन जीरो, सिक्स तो कांस्टेंट है, एक्स के रिस्पेक्ट में जीरो, तो आंसर कितना आ गया मेरा फोर। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं एस निकालूं तो एस क्या होता है, d square z upon d x d y. देखिए ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, और जिसे कि मैंने बताया d by d x of d y by d x, मैं पीछे समझा चुका हूं कि इस चीज को हम ये लिखते हैं। तो देखिए डी बाई डी एक्स लिखा और d y by d x मेरा ये होता है, देखिए आया। तो जैसे ही मैंने इसको सॉल्व किया तो मेरा आंसर टू आ गया। और टी देखिए d square z upon d y square, देखिए तो d z upon d y ये मुझे मिला था और इसको मैंने दोबारा y के रिस्पेक्ट पर डिफ्रेंशिएट किया तो मेरा आंसर क्या आ गया, मेरा फोर आ गया। यहाँ पर एक नोट करने वाली चीज़ है कि जो मेरा आर एस और टी की वैल्यू आई पहले से ही कांस्टेंट वैल्यू आई। देखिए आर की वैल्यू आई मेरी चार, ठीक है, आर की वैल्यू आई मेरी चार, सॉरी आर की वैल्यू आई मेरी चार, एस की वैल्यू आई मेरी दो और टी की वैल्यू अगेन I मेरी चार, दो और टी की वैल्यू आई मेरी चार। देखिए इस पे अगर आप कोई भी पॉइंट रखें तो रख सकते हैं क्या, नहीं रख सकते हैं। देखिए चार पे आप वन कॉमा टू रखिए, क्या होगा, चार ही तो आएगा। अगर कोई आप यहाँ पर फोर एक्स होता तो एक्स की जगह में आप वन रख लेते, मान लीजिए यहाँ पर फोर वाई होता तो वाई की जगह में आप टू रख लेते, तो फोर इंटू टू ये हो जाता आपका एट। बट ये तो पहले से ही कांस्टेंट वैल्यू थे, तो आप तो यहाँ पर क्रिटिकल पॉइंट रख ही नहीं सकते हैं। आई बात समझ में? तो हमें मानना पड़ेगा कि टू कॉमा माइनस वन पे आर एस और टी की वैल्यू हमारी फोर टू और फोर आ गई, ठीक है, जैसा कि हमने ऊपर निकाला। अब हमें चेक करना है, अगर मैं चेक करूं तो R T minus S square निकाल लेता हूं मैं, क्योंकि सारे रिजल्ट में मुझे निकालना तो वही था, मुझे रिजल्ट में निकालना क्या था, देखिए मुझे निकालना तो R T minus S square ही है, चाहे यहाँ हो चाहे यहाँ हो चाहे यहाँ हो चाहे यहाँ हो, ठीक है। बट अगर वो ग्रेटर देन जीरो आ गया तो मेरे ये केस आएंगे, लेस देन जीरो आ गया तो मेरे ये केस आएंगे, ठीक है। बट ओवरऑल हमें निकालना तो क्या है, R T minus S square. तो R T minus S square जैसे ही निकालूंगा तो आर आया था मेरा चार, टी आया था मेरा चार, चार इंटू चार, ठीक है, ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस एस स्क्वायर, जो कि एस था मेरा टू, तो सिक्सटीन माइनस टू का स्क्वायर जो कि ट्वेल्व आया, और हम जानते हैं कि ट्वेल्व ग्रेटर देन जीरो होता है, ठीक है। अब ग्रेटर देन के केस में क्या होता है कि हमारी एक्सट्रीम वैल्यू आती है कि वो Maxima भी हो सकता है और Minima भी हो सकता है। अब हम कैसे पहचानें, उसके लिए हमारा कॉन्सेप्ट होता है हमें आर देखना होता है। अगर आर भी ग्रेटर देन जीरो है और R T minus S square भी ग्रेटर देन जीरो है तो जो हमारा क्रिटिकल पॉइंट होगा वो होगा मेरा पॉइंट ऑफ Minima. ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, देखिए, since at point two comma minus one R T minus S square greater than zero है and R is also greater than zero, तो इसका मतलब क्या हुआ, point two comma minus one is point of minima. तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, और इस क्वेश्चन को एक बार खुद से अपनी नोटबुक में बनाने की कोशिश कीजिएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन बढ़िया से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सो, अगला क्वेश्चन क्या कहता है देखिए। सो, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एफ एक्स वाई बराबर दे रखा है आपको x cube plus two x y plus y cube, और हमें निकालना है कि किस पॉइंट पे Maxima हो सकता है, किस पॉइंट पे Minima हो सकता है, या किस पॉइंट पे इसके सैडल वैल्यू आ सकते हैं। तो कुछ नहीं करना है, इसको हम बड़े शॉर्ट में देखेंगे। देखिए मैंने z माना, z बराबर जो हमको फंक्शन दिया था उसको लिख दिया, हमने dz upon D x निकाला, dz upon D y निकाला। एक बात नोट कर लीजिएगा, जब आप dz upon D x निकालेंगे तो y को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे, और जब dz upon D y निकालेंगे तो x को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। उसके बाद मैंने dz upon D x और dz upon D y को जीरो पुट कर दिया, और जितने भी क्रिटिकल पॉइंट होते हैं वो मैंने आपके सामने निकाल दिए। सो ये मेरे दो इक्वेशन थे, ये देखिए एक इक्वेशन ये था, एक इक्वेशन ये था। मैंने क्या किया सॉल्व करते टाइम थोड़ा सा हिंट यहाँ पे बता रहा हूँ कि पहले वाले इक्वेशन से मैंने y की वैल्यू निकाली। Y की वैल्यू कैसे होगी, देखिए minus three x square R H S में चले जाएगा और टू नीचे आ जाएगा, तो minus three by two x square. और जो मैंने ये y की वैल्यू निकाली थी इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दी। कहने का मतलब इक्वेशन नंबर वन से मैंने y की वैल्यू निकाली और उसको इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दी, आया। और जो मेरे क्रिटिकल पॉइंट निकाले तो मैं आपके डिस्प्ले में रफ वर्क लगा दे रहा हूं, आप वहां से चेक कर लीजिए। अगर आपसे ये दो इक्वेशन सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, आपसे क्रिटिकल पॉइंट जैसा कि क्वेश्चन में है, आंसर में है, वैसा नहीं निकल पा रहा है, तो आप यहाँ से रेफरेंस ले सकते हैं, ठीक है। तो इन दो इक्वेशंस को जब मैं सॉल्व किया तो मेरा क्रिटिकल पॉइंट निकला zero comma zero and minus two by three comma minus two by three.
ठीक है। और सॉल्व करना एक बार और देख लीजिए कि पहले वाले इक्वेशन से y की वैल्यू निकालिए और दूसरे वाले इक्वेशन में पुट कर लीजिए। हो सकता है आपकी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, उसको सॉल्व कर लीजिए, जितने रूट्स निकलते हैं उस रूट्स पे x और y की वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है। तो जैसे ही क्रिटिकल पॉइंट आप निकाले तो आपने देखा कि क्रिटिकल पॉइंट आ रहा है मेरा zero comma zero and minus two by three comma minus two by three. अब हमें क्या करना है, अब हमारा मेन टास्क है आर एस एंड टी निकालना। तो आप जानते हैं आर क्या होता है, एक यहाँ पर मेरी गलती होगी, मैं यहाँ पर यू लिख दिया जबकि मुझे लिखना चाहिए था जेड, क्योंकि जब मैं रफ वर्क या practice करता हूँ तो काफ़ी बुक्स में यू दिया रहता है और मैं यू लेके भी practice करता हूँ, तो ये आदत ये बन गई, तो ये मैं यहाँ पर यू लिख दिया। बट यहाँ पर जहाँ पर भी मैं यू लिखा हुआ हूँ आप इसको जेड कर लीजिएगा सिमिलरली, ठीक है। तो देखिए मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने निकाला d square z upon d x square, जो कि क्या होगा डी बाई डी एक्स, कहने का मतलब जेड को दो बार डिफ्रेंशिएट कर दो, एक बार तो आपने यहाँ पर किया है, इसी को एक बार और कर दो जैसा कि मैंने यहाँ पर किया है। देखिए d by d x of three x square plus two y, और जब एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे तो वाई को कांस्टेंट ट्रीट करना है, ये मैं काफ़ी बार बोल चुका हूँ, इसको दिमाग में नोट कर लीजिए। और आपका आंसर आया सिक्स एक्स, देखिए अभी एक्स भी आया, यहाँ पर नोट कर ली कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एस को देखिए, एस बराबर देखिए d square u upon d x d y, जो कि होता है d by d x of d z upon d y. यहाँ पर मैं दोबारा जेड लिख दिया हूँ, देखिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए, सो आदत हुई तो, तो इसके बाद देखिए तो d z sorry d by d x of d z upon d y, देखिए d z upon d y आप ये इक्वेशन नंबर टू में निकाल चुके हैं, उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपका आंसर आ गया टू आया। तो पहला आर आया मेरा सिक्स एक्स और एस आया मेरा टू। अब टी देखिए, टी में क्या है, टी होता है d square z upon d y square. देखिए d z upon d y आप पहले से निकाल चुके थे, इसको दो बार डिफ्रेंशिएट कर लीजिए, आया। अब देखिए इसको जैसे आपने सॉल्व किया तो आपका आंसर आया सिक्स वाई। तो मेरे तीन पॉइंट आगे, एक आया मेरा सिक्स एक्स, एक आया मेरा टू और एक आया मेरा सिक्स वाई। अब देखिए मेरे दो क्रिटिकल पॉइंट थे इस क्वेश्चन में, देखिए एक नहीं निकला, मेरे दो क्रिटिकल पॉइंट निकले। तो पहले क्रिटिकल पॉइंट पे मैं ऑब्जर्व करूंगा एट पॉइंट जीरो कॉमा जीरो। देखिए इस पॉइंट पे आर बराबर क्या होगा मेरा, आर क्या है मेरा सिक्स एक्स, एक्स की जगह में मैं जीरो रखूंगा तो सिक्स इंटू जीरो जो कि हो जाएगा मेरा जीरो। एस तो मेरा कांस्टेंट वैल्यू आया टू, तो चाहे यहाँ पर कुछ भी क्रिटिकल पॉइंट आया होता तो एस तो मेरा हमेशा टू ही रहता। टी देखिए सिक्स वाई और यहाँ पर मेरा वाई भी जीरो है, ठीक है, जीरो कॉमा जीरो कहने का मतलब एक्स भी जीरो वाई भी जीरो, तो टी की जगह में भी सिक्स इंटू वाई की जगह में जीरो रखा तो सिक्स इंटू जीरो जो कि हो जाएगा मेरा जीरो।
सो, अगर आप R T minus S square निकालिए किस पॉइंट पे, जीरो कॉमा जीरो पे। अगर आप जीरो कॉमा जीरो पॉइंट पे R T minus S square निकालते हैं तो ये क्या हो जाएगा, देखिए आर की वैल्यू जीरो, टी की value zero, zero into zero minus S की वैल्यू आई थी आपकी two, zero into zero minus two square, तो क्या हो जाएगा देखिए माइनस फोर हो जाएगा, जो कि आप जानते हैं लेस देन जीरो है। और आपको पता है कि अगर लेस देन जीरो हुआ तो हमें आर तो देखने की जरूरत ही नहीं है। अगर लेस देन जीरो होता है तो इसका मतलब जो जीरो कॉमा जीरो पॉइंट है वो क्या है, point of neither minima nor maxima. आया, यहां पर देखिए मैं लिखा हुआ हूं since R T minus S square is less than zero that is point zero comma zero is point of neither minima nor maxima. इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ हूं, ठीक है। और इसी का मतलब होता है कि जीरो कॉमा जीरो मेरा क्या है, saddle point है, ठीक है। तो saddle point पे भी क्वेश्चन कर लिया। क्या करना है saddle point के लिए कि अगर R T minus S square less than zero हो जाए तो इसका मतलब वो मेरा क्या होगा, saddle point होगा। जिस क्रिटिकल पॉइंट पे, ये बात नोट कर लीजिएगा, जिस क्रिटिकल पॉइंट पे R T minus S square less than zero हो जाए वो मेरा होगा saddle point, ठीक है। अब ऐसे सिमिलरली देखिए minus two by three comma minus two by three इस पॉइंट पे देख लेता हूँ, आर बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स है, एक्स की जगह मैं माइनस टू बाई थ्री रखा तो सॉल्व किया तो माइनस फोर आ गया मेरा, ठीक है। ये देखिए आर बराबर six into minus two by three, solve किया तो ये मेरा आ गया माइनस फोर। एस तो मेरा टू था, कांस्टेंट था, अगर यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर होता तो यहाँ पर भी मैं वैल्यू रखता, बट यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली मेरा कांस्टेंट वैल्यू आया। और ऐसी अगर टी की बात करूँ तो टी बराबर क्या है मेरा सिक्स वाई, और वाई की वैल्यू भी मेरी माइनस टू बाई थ्री है, तो टू बाई थ्री रखा तो मेरा क्या निकल गया यहाँ से, सॉल्व किया तो ये भी मेरा क्या निकल गया माइनस फोर। सॉरी आपको वहां पर डिस्प्ले नहीं हो रहा होगा, बट आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो माइनस फोर ही निकलेगा। Now R T minus S square, देखिए इस पॉइंट पे देखूं तो यहां पर देखिए अगर R T minus S square करोगे तो आर है माइनस फोर, टी भी है माइनस फोर, माइनस एस है आपका टू, टू का स्क्वायर, तो जो कि सॉल्व करने पर आ जाएगा आपका ट्वेल्व, जो कि ग्रेटर देन है आपका जीरो से। तो इसका मतलब हमारे दो केस बनेंगे, कहने का मतलब जो ये माइनस टू कॉमा थ्री और minus two comma three point है, यहाँ पर मेरी एक्सट्रीम वैल्यू निकलेगी, या तो Minima भी हो सकती है या तो Maxima भी हो सकती है। बट अब हम देखेंगे आर, जो कि मेरा आर आया था वो आया था इस पॉइंट पे माइनस फोर, जो कि लेस देन जीरो था। इसका मतलब since R T minus S square तो ग्रेटर देन जीरो है, but R less than zero है, तो इसका मतलब जो ये पॉइंट है ये क्रिटिकल पॉइंट, ये क्या है मेरा पॉइंट ऑफ Maxima. तो इस क्वेश्चन पे देखिए कि मुझे क्या मिला, saddle point भी मिल गया और Maxima भी मिल गया। हो सकता था कि मेरा एक क्रिटिकल पॉइंट और निकलता, ठीक है, एक क्रिटिकल पॉइंट मेरा और निकलता और उस क्रिटिकल पॉइंट पे मेरा क्या हो जाता, Minima भी निकल जाता, ठीक है। देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि एक पॉइंट पे मेरा क्या निकल जाता, Maxima निकल जाता, एक क्रिटिकल पॉइंट पे Minima निकल जाता, ठीक है, एक क्रिटिकल पॉइंट पे Maxima निकल गया, एक क्रिटिकल पॉइंट पे Minima निकल गया, एक क्रिटिकल पॉइंट पे saddle point भी निकल गया, ठीक है। तो जो इसका पार्ट टू बनाऊंगा उस पर मैं ऐसे क्वेश्चन भी कराऊंगा आपको। यहाँ मैंने सिर्फ सिंपल बेसिक क्वेश्चन कराए, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा, ठीक है। हमने जो दो क्वेश्चन सॉल्व आपको कराए वो आपको समझ में आया होगा। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है, ठीक है, हमारी मेहनत आपको अच्छी लग रही है, तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने उन सभी दोस्तों के साथ हमारी इस वीडियो को शेयर कीजिए जो IIT JAM 2021 की तैयारी कर रहे हैं। तो इसी के साथ अलविदा लेते हैं, आप पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी करते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। इसी जो टॉपिक है maxima and minima for functions of two variable, इसके मैं दो पार्ट लाऊंगा, ठीक है, इसको नोट कीजिए। पहला पार्ट होगा मेरा इस पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिस पे कि मैं चार से लेके पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा, और दूसरा पार्ट होगा मेरा minima and maxima for functions of three variable, ठीक है। आपको यूट्यूब में इसका बहुत कम कंटेंट मिलेगा, फंक्शंस ऑफ टू वेरिएबल का कंटेंट तो आपको बहुत अधिक मिल सकता है यूट्यूब में या गूगल में, but functions of three variable जो कि IIT JAM में है, IIT JAM के टॉपिक में कहा गया है कि फंक्शंस ऑफ सेवरल वेरिएबल, इस पे फंक्शंस ऑफ थ्री वेरिएबल भी आ सकता है क्वेश्चन। तो इसके बाद का जो मेरा वीडियो होगा वो होगा maxima and minima for functions of three variable. और जब तक आप इस वीडियो को देखेंगे मैं उसका लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँगा, ठीक है। तो आप मेरी कोई भी वीडियो अगर देखते हैं तो उसका डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लें, क्योंकि मैं डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, उस वीडियो से रिलेटेड वीडियोस को डालते रहता हूं। तो चलिए, वीडियो काफ़ी लंबी होगी, बट आशा करता हूं कि आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इसके साथ अलविदा लेते हैं, पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी करते रहिए। Thank you very much.